Good morning friends. तो Prelims Booster का पहला टॉपिक देखते हैं आज, जो कि है पगड़ी संभाल जट्टा मूवमेंट। अभी जब रिसेंटली ये फार्म प्रोटेस्ट चल रहा है तो ये पगड़ी संभाल जट्टा जो है ये सॉन्ग वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्ले किया जा रहा है। इसके बहुत सारे वर्जन्स आए हैं सॉन्ग के, और ये एक मूवमेंट से रिलेटेड है ये सॉन्ग। ये एक तरह से प्रोटेस्ट मूवमेंट से ही रिलेटेड है और ये फार्म प्रोटेस्ट मूवमेंट से ही रिलेटेड है। तो हुआ क्या था कि 1907 में, 1907 में जो ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट थी, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने तीन लॉ इंट्रोड्यूस किए थे, Doab Bari act, Punjab land colonisation act और पंजाब लैंड एलियनेशन एक्ट। तो इन तीन एक्ट्स में पंजाब की जो जनता थी, तब पंजाब जो था वो जॉइंट पंजाब था, जो इस टाइम पे पाकिस्तान है तब वो नहीं था। तो हमारा जो प्रॉपर जॉइंट पंजाब था उसमें एक डिस्ट्रिक्ट लायलपुर था, जो वो डिस्ट्रिक्ट इस टाइम पे अब वेस्टर्न पंजाब में है, मतलब जो पाकिस्तान वाला पंजाब है वहाँ जा चुका है। तो वहाँ पर ये मूवमेंट शुरू हुई थी। तो वहाँ पर जो ये फार्मर्स थे उनको लगा कि जो उनका खुद का लैंड है वहाँ पर वो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर बन के रह जाएंगे अगर ये पंजाब लैंड कॉलोनाइजेशन एक्ट आ गया तो, ठीक है। तो उन्होंने इस चीज़ के अगेंस्ट एक मूवमेंट स्टार्ट की थी और वो मूवमेंट इवन वायलेंट भी हो गई थी बहुत ज़्यादा। तो जो बांके दयाल थे, जो एक ये एडिटर थे झांग झांग सियाल के, उन्होंने ये सॉन्ग जो है वो लिखा था और इन्होंने वो लायलपुर रैली, जो उधर रैली रैली हुई थी पीजेंट्स की, वहाँ पर ये सॉन्ग को इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। तो ये जो सॉन्ग है वो फार्म मूवमेंट के का एक तरह से फार्म एजिटेशन का एक सिंबल बन गया है। तो जब भी, भी पंजाब में फार्म की या पीजेंट्स की मूवमेंट हुई तो ये सॉन्ग का हमेशा रेलेवेंस हमेशा रहा है, ठीक है। और इसकी एक और खासियत है कि ये जो मूवमेंट थी वो भगत सिंह, जो शहीद भगत सिंह जी हैं हमारे, उनके अंकल अजीत सिंह ने इस मूवमेंट को लीड किया था, ठीक है। तो ये मूवमेंट में ये सॉन्ग का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब आपने देखा होगा कि आपने भगत सिंह की भी मूवी देखी होगी, शहीद भगत सिंह नाम के, के, के जो उनके ऊपर बहुत सारी मूवीज़ बनी है, उनमें भी ये सॉन्ग का पगड़ी संभाल जट्टा जो सॉन्ग है वो कई बार यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये सॉन्ग जो है वो आप आजकल जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं फार्म फार्मर्स के, उसमें भी यूज़ किया जा रहा है। Uh, तो कुछ पैरेलल्स ड्रॉ किए हैं गव ये न्यूज़पेपर ने, but all of them are not true of course. जैसे कि जो ये मूवमेंट थी, एक तो पहली बात वो कॉलोनियल गवर्नमेंट के अगेंस्ट थी, जो करंट मूवमेंट है वो हमारी खुद की गवर्नमेंट के अगेंस्ट है। दूसरा, ये मूवमेंट वायलेंट भी हो गई थी, जो हमारी वाली मूवमेंट चल रही है अभी फार्मर्स की वो बिल्कुल पीसफुल चल रही है। तीसरा, जो ये लैंड कॉलोनाइजेशन एक्ट था उसमें सच में ऐसा था कि जो ओनर्स थे, लैंड ओनर्स थे, उनको कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स बनाने की बात बात की गई थी। तो हमारे जो फार्म लॉज हैं उसमें कुछ भी लैंड से रिलेटेड या उनकी ज़मीन से रिलेटेड कोई चीज़ नहीं है, उनको सिर्फ मार्केट एक्सपेंड करके दी जा रही है फार्मर्स को। तो जो जो पैरेलल्स हैं वो ड्रॉ करना बड़ा डिफ़िकल्ट है, इसमें कुछ ऐसे पैरेलल्स नहीं हम ड्रॉ कर सकते। But of course yes, एनी फार्म मूवमेंट, उसमें ये पगड़ी संभाल जट्टा जो सॉन्ग है उसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है हवाना सिंड्रोम। अब हवाना सिंड्रोम क्या है, अभी हमने कुछ दिन पहले, आपको याद होगा अगर आप Prelims Booster सीरीज़ देखते हो तो हमने माइक्रोवेव वेपन्स को डिस्कस किया था, उसके बारे में बात की थी। तो ये वही चीज़ है कि चार साल बाद नेशनल अकेडमीज़ ऑफ साइंस, जो यूएस की नेशनल अकेडमीज़ ऑफ साइंसेज है, उन्होंने पाया है कि जो क्यूबा में जो यूएस का कॉन्सुलेट है या जो अमेरिका का जो एम्बेसी है जहाँ पर डिप्लोमेट्स डिप्लोमेट्स वगैरह रहते थे, वहाँ पर और इवन चाइना में भी कुछ कॉन्सुलेट्स में जो वहाँ के जो डिप्लोमेट्स थे उनको अजीब सी एक बीमारी हो रही थी, मतलब उनको नोज़िया या फिर उनको सिर दर्द हो रहा था, बहुत ज़्यादा डिजीनेस सी फील हो रही थी, even sleep disorders, hearing loss, ये सब चीज़ें भी उनको आ रही थी। तो उसका रीज़न उनको समझ नहीं आ रहा था ऐसा हो क्यों रहा है, ठीक है। तो नेशनल अकेडमीज़ ऑफ साइंसेज ने चार साल बाद अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ये चार वजह से हो सकता था, या तो उनको कोई इन्फेक्शन हो सकती थी, ठीक है, या फिर उनको कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होगी, या एक उसमें और है, उसमें उन्होंने बोला है कि या उनको कोई केमिकल यूज़ किया गया उनके ऊपर, या फिर जो सबसे मोस्ट प्लॉजिबल जो उनको नेशनल अकेडमीज़ ऑफ साइंसेज को लग रहा है वो है कि उनके ऊपर माइक्रोवेव वेपन्स का यूज़ किया गया है, ठीक है। अब माइक्रोवेव वेपन्स जो होते हैं वो होते क्या हैं, पहली बात तो हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था माइक्रोवेव वेपन्स के बारे में। ये बेसिकली क्या करते हैं, आपने जो माइक्रोवेव अवन होता है हमारा, जो आप अवन को यूज़ देखते हैं, आपने अवन यूज़ किया होगा, और अगर नहीं भी किया तो भी आपको समझा देता हूँ कि अवन क्या होगा कि आपकी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है या माइक्रोवेव जो है उसको एक तरह से जो लिक्विड है उसमें उस जो माइक जो रेडिएशन होती है उसको लिक्विड को गर्म करने का, का काम करता है। उसमें क्या होता है, particles to and fro movement करते हैं, ठीक है, ऊपर नीचे होते रहते हैं। जो माइक्रोवेव की जो वेव्स होती हैं, वो वेवलेंथ होती है जो इसकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है, वो ऊपर नीचे होती रहती है लिक्विड में, वाटर में खासकर, ठीक है। तो वो वाटर में जब मूवमेंट करती हैं तो उससे पानी जो है वो गर्म होने लगता है, ठीक है। उस पानी के गर्म होने की वजह से ही हमारा फूड जो है माइक्रोवेव ओवन में बनता है। तो इसीलिए जो अगर आपके माइक्रोवेव में अगर फूड जिसमें पानी ज़्यादा है तो वो जल्दी बन जाएगा as compare to a food जिस जिसमें पानी की जो क्वांटिटी है वो कम है, तो उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो माइक्रोवेव वेपन क्या है कि हमारी बॉडी में भी पानी की ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट जो है हमारी बॉडी उसमें पानी होता है। तो जो हमारी बॉडी में या ब्रेन में जो वाटर है उसको वो तंग करेगा, उसको गर्म करेगा, तो हमारे ब्रेन की फंक्शनिंग को वो टारगेट करता है, ठीक है।
तो करेंगे क्या उसमें कि एक तरह से आपके जो वो आप जो रूम में बैठे हो उसका एक पॉइंट को चूज़ कर लिया उन्होंने, तो माइक्रोवेव वेपन्स क्या करते हैं कि फोकस्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी उस एरिया पे डालते रहते हैं, किसी भी सोनिक फॉर्म में, लेज़र फॉर्म में या फिर माइक्रोवेव फॉर्म में। उससे क्या होगा, जो पर्सन उस एरिया पे जाके बैठेगा उसको लगेगा कि कुछ एक अजीब सी साउंड आ रही है, बजिंग साउंड आ रही है या क्लिक क्लिक के उसको एक साउंड आती रहेगी अजीब सी, ठीक है। उसके जो इफेक्ट हैं उसको फिजिकली तो कुछ नहीं दिखेंगे, उसको एक तरह से फील होना लगेगा, उसको डिजीनेस होगी, फैटीग जल्दी हो जाएगा, सिवियर हेडेक हो सकती है, उल्टी वाला मन हो सकता है, कुछ नोजिया हो सकता है, स्लीप प्रॉब्लम्स आ सकती हैं या इवन हेयरिंग लॉस भी हो सकता है, ठीक है। तो ये सब हो रहा था 2016 में हुआ है ये, तो यूएस के डिप्लोमेट्स ने ऐसा फील किया है। तो उसी की जो जो इन्होंने इन्वेस्टिगेशन में पाया है कि ये हवान, उसको इस इस पूरे इंसिडेंस इंसिडेंस को उन्होंने नाम दिया हवाना सिंड्रोम, कि क्योंकि इस पता नहीं लग रहा था हो क्या रहा है, बीमारी भी नहीं पता लग रही थी कि क्या हो रही है, तो उसका उन्होंने दिमाग वो एक जो नाम दे दिया उसका नाम दे दिया है हवाना सिंड्रोम, ठीक है। तो जैसा कि जो रिपोर्ट है वो कह रही है कि या जो जितनी भी जो ये अन एक तरह से अननोन बीमारी थी जो हवाना सिंड्रोम, क्योंकि हमें पता नहीं है कि क्या हुआ उनको, तो हवाना सिंड्रोम किस वजह से हुआ था, या तो उनको कोई इन्फेक्शन हुई थी, ठीक है, या उनको कोई केमिकल दिया गया है, या उनको कोई साइकोलॉजिकल फैक्टर्स थे, या सबसे जो मोस्ट प्लॉजिबल रीज़न उनको लग रहा है वो है माइक्रोवेव एनर्जी, ठीक है। तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि सबको ही, जितने भी वहाँ पर डिप्लोमेट थे सबको कोई इन्फेक्शन हो गई हो या फिर उनको सबको कोई केमिकल दिया हो, तो इनमें सबसे जो मोस्ट प्लॉजिबल जो उनको एन ए एस को लग रहा है वो माइक्रोवेव एनर्जी ही लग रहा है, ठीक है। तो ये उन्होंने बोला कि सब the most plausible and mechanism in explaining these cases among those that the committee considered, मतलब डायरेक्टेड पल्स आरएफ एनर्जी, ये माइक्रोवेव एनर्जी का ही उनको सबसे ज़्यादा मोस्ट प्लॉजिबल लग रहा है, ठीक है। चलो एनीवेज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है विट्टाला टेम्पल। अब जो हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उन्होंने जो हमारा हम्पी में जो विट्टाला टेम्पल है उसको चेन बैरिकेड कर दिया उसके आसपास, ताकि उसको वैंडलिज्म वगैरह ना हो सके, उसको कोई नुकसान ना पहुंचाया जा सके, उसके जो स्टोन चैरियट को खासकर, ठीक है। क्योंकि आप आपको पता होगा कि उसके जो आ, हमारा जो चैरियट है उसको वैसे भी कई बार नुकसान होने का हो चुका है। इवन जो हमारा जो उनका गरुड़ वाला जो जो चैरियट है उसको नुकसान पहले भी हो चुका है, वो तो ऑल इवन अब मिसिंग है, इस टाइम पे है भी नहीं है, ठीक है। तो हम थोड़ा देख लेते हैं विठाला टेम्पल के बारे में। ये विजयनगर रूलर्स जो थे उनके टाइम पे बनाया गया था, ठीक है, ये जो टेम्पल था। और ये इस डेडिकेटेड किसको है, लॉर्ड विष्णु को, ठीक है। लॉर्ड विठाला जो है वो लॉर्ड विष्णु है असल में, ठीक है। अब ये जो श्राइन है वो उसका में जो चैरियट है जिसको ये प्रोटेक्शन दी जा रही है वो है स्टोन चैरियट किसकी, गरुड़ की। गरुड़ भी कौन है, लॉर्ड विष्णु का ही एक अवतार है।
और इसका, इसकी एक और खासियत है कि इसका जो रंग मंडप है, जो मंडप होता है टेम्पल का, आप, आपने अगर टेम्पल आर्किटेक्चर पढ़ा तो उसमें आपने देखा होगा मंडप जो होता है कौन सा होता है, जहाँ पर जो गर्भगृह वगैरह होता है, यहाँ फिर जो लोग बैठते हैं उसके आसपास जो वो होता है मंडप, जिसमें मंदिर के अंदर जो आप बैठते हो उसको हम मंडप कहते हैं, ठीक है। जो उसका रंग मंडप है वो 56 म्यूजिकल पिलर्स के लिए बहुत फेमस है, ठीक है। तो उस उन पिलर्स उन पिलर्स में सारे गामा पिलर्स कहा जाता है उनको, क्योंकि उसमें म्यूजिकल नो, नोट्स जो है वो मौजूद है, ठीक है। फिर मुगल्स ने इसको अटैक करके जब विजयनगर एम्पायर को पे अटैक किया था 1565 एडी में, तो जो उसका वेस्टर्न हॉल था टेम्पल का वो डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। उसी डिस्ट्रक्शन के अंदर ही जो गरुड़ जो हमारा स्कल्पचर था जो कि चैरियट के अंदर था, वो भी तब से मिसिंग है उसी अटैक के बाद से, ठीक है। अब जो हमारा ये स्टोन चैरियट है इसके बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। <clears throat> अब जो स्टोन चैरियट है हमारा ये इस टेम्पल का, वो हमारे जो इंडिया में तीन सबसे फेमस स्टोन चैरियट है। सबसे पहला तो हमारा यही है हम्पी का जो स्टोन चैरियट है जो गरुड़ को डेडिकेटेड है। गरुड़ कौन है? लॉर्ड विष्णु का एक अवतार। दो और चैरियट स्टोन चैरियट बहुत फेमस है, एक तो कोणार्क का, उड़ीसा में जो कोणार्क है वहाँ का, और एक तमिलनाडु में महाबलीपुरम, महाबलीपुरम का स्टोन चैरियट और कोणार्क का स्टोन चैरियट, और ये हम्पी का जो स्टोन चैरियट है जो गरुड़ को डेडिकेटेड है, ये सबसे ज़्यादा फेमस है इंडिया में, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। हमारा टॉपिक है इन्वेस्ट इंडिया। जो यूनाइटेड नेशंस UNCTAD, इन्होंने इन्वेस्ट इंडिया जो हमारी पोर्टल है, नेशनल इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी है जो, उसको United Nations investment promotion award दिया है ट्वेंटी ट्वेंटी का, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं क्यों अवार्ड दिया है, उन्होंने क्या रिकॉग्नाइज़ किया है कि क्या इन्होंने अच्छा किया था इन्वेस्ट इंडिया पोर्टल ने। एक इन्होंने बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म निकाला है, जो हमारे इन्वेस्ट इंडिया हमारा जो ये प्रमोशन एजेंसी है, इन्होंने बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म निकाला था, आई थिंक थर्टीएथ मार्च के आसपास ये निकाला था। तो इसमें क्या था कि इसके बारे में भी हम आगे देखते हैं अभी। और जो इन्होंने वेबिनार सीरीज़ चलाई है, एक्सक्लूसिव इन्वेस्टमेंट फोरम वगैरह, इन्होंने जो UNCTAD है इन्होंने रिकॉग्नाइज़ किया है कि इन इस सीरीज़ से जो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन है वो वर्ल्ड वाइड बहुत अच्छे तरह से इन्होंने इन्वेस्ट इंडिया ने किया है, ठीक है। अब बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म क्या है कि जो बिजनेसेस हैं, जो खासकर <coughs> कोविड के टाइम पे बिजनेसेस की जितनी क्वेरीज थी, उनके जितने भी इश्यूज थे उन सबके ग्रीवेंसेस को रिड्रेस करने के लिए बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म बनाया गया था, ठीक है। तो जितनी भी जो स्टेट गवर्नमेंट्स या सेंट्रल गवर्नमेंट्स एडवाइजरीज दे रही थी या इन्फॉर्मेशन दे रही थी, ये साथ के साथ बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म अपने प्लेटफॉर्म पे इसको अपडेट कर रहा था, ताकि जो बिजनेसेस हैं उनको अप टू डेट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ स्टेट्स जो है वो कैसे अपना स्ट्रेटजी बना रही हैं वायरस को टैकल करने के लिए, और उससे उनके बिजनेस पर क्या इफेक्ट हो सकता है वो अपने डिसीजंस ठीक से ले सकें, ठीक है।
एक बी I P नहीं, बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म नहीं, एक जॉइनिंग द डॉट्स कैंपेन भी शुरू किया था जिसमें एसेंशियल हेल्थ केयर सप्लाईज को प्रोक्योर करने का ये एक मैकेनिज्म था, ठीक है, ताकि जो शॉर्टफॉल था हमारे उस टाइम पे, आपको पता होगा सैनिटाइजर्स का, इवन मास्क का, इस सब को दूर भगाने के लिए, इन सब शॉर्टफॉल्स को ख़त्म करने के लिए ये जॉइनिंग द डॉट सीरीज़ जो शुरू की थी हमारे business immunity platform. Business immunity platform is itself under Invest India programme, ठीक है। तो ये उस टाइम पर शुरू किया गया था ताकि जो डिमांड सप्लाई शॉर्टेजेस थी एसेंशियल इक्विपमेंट की कोविड नाइन्टीन के, उनको पूरा किया जा सके, ठीक है। अब है हमारा, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं इन्वेस्ट इंडिया प्रोग्राम क्या है। 2009 में इसको बनाया गया था इन्वेस्ट इंडिया प्रोग्राम को, और सेक्शन 25 ऑफ कंपनीज एक्ट, ये होता क्या है section 25, 25 of companies act, not for profit company, ठीक है। आपने पहले भी पढ़ा होगा, मैंने कई बार आपको Prelims Booster में डिस्कस किया है। तो सेक्शन 25 ऑफ कंपनीज एक्ट में इसको रजिस्टर किया गया, मतलब ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है जिसमें 49% जो शेयर है वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स का जो डी पी आई I T है उसके, उसके पास है, और 51% शेयर होल्डिंग जो है वो हमारी इंडस्ट्री के पास है, ठीक है। तो 51% में मतलब 17% जो है वो फिक्की के पास है, सी आई आई और नास्कॉम, इन तीनों ने 17 17 17% शेयर किया हुआ है, और जो रिमेनिंग 49% है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स ने शेयर किया हुआ है। तो अगर आपको क्वेश्चन आता है कि इसमें सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट और इंडस्ट्री की पार्टनरशिप है इन्वेस्ट इंडिया पोर्टल में, तो वो गलत होगा क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट्स भी इसमें पार्टनर हैं, ठीक है। अब ये हमारी फर्स्ट पॉइंट ऑफ रेफरेंस है for investors who seek to invest in India, ठीक है। अब हम थोड़ा सा U N C T A D के बारे में भी देख लेते हैं। जो United Nations Conference on Trade and Development है वो एक परमानेंट ऑर्गन है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली का। ये बनाया किस लिए गया है, अब ये ध्यान से देखना कि promote trade, investment and development in developing countries, ठीक है। सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर ट्रेड, इन्वेस्टमेंट और डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए इसको बनाया गया है, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि global system of trade preferences 1988 में साइन किया गया था ताकि जितने भी टैरिफ्स और नॉन टैरिफ बैरियर्स थे डेवलपिंग कंट्रीज़ के बीच में, जो दो डेवलपिंग कंट्रीज़ या दो से ज़्यादा डेवलपिंग कंट्रीज़ के बीच में जितने भी टैरिफ या नॉन टैरिफ बैरियर्स थे उन सबको ख़त्म करने के लिए या रिड्यूस करने के लिए ये global system of trade preferences 1988 में जो नेगोशिएट किया गया था वो भी U N C T A D की मीटिंग्स में ही साइन किया गया था, ठीक है। एक कॉमन फंड फॉर कमोडिटीज़ भी बनाया गया था 1989 में, जो कि एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है इंटरगवर्नमेंटल, ताकि डेवलपिंग कंट्रीज़ को जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट डिपेंडेंट है उनको फंड की जितनी भी ज़रूरत है उसको डेट रिलीफ वगैरह देना या फिर फंड्स देना, उसका ये काम है कॉमन फंड फॉर कमोडिटीज़ का, ठीक है। अब जो हमारा U N C T A D है उसकी जो हाईएस्ट पॉलिसी मेकिंग बॉडी है वो है कॉन्फ्रेंस, जो कि चार साल में एक बार मिलती है, और इसका जो सेक्रेटरीट है, जो इसका यूएन का सेक्रेटरीट है वही सर्व करता है U N C T A D का सेक्रेटरीट को।
और ये डिस्कशन किस पे करते हैं, किस चीज़ पर फोकस रखता है इनका, रखते हैं जो इनका सेक्रेटरीट क्या होता है, जो लोग इसमें काम करते हैं वो उनका मेन मोटिव क्या होता है कि ग्लोबलाइजेशन और डेवलपमेंट स्ट्रेटजीज़ को देखना, इंटरनेशनल ट्रेड को देखना, investment, technology and enterprise development और सर्विसेज इंफ्रास्ट्रक्चर, इन सबको देखने का काम करते हैं जो U N U N C T A D secretariat में काम करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे आज के टॉपिक्स हैं। इसके ऊपर आप MCQs भी कर लेना और एडिटोरियल्स पढ़ लेना Telegram Group से डाउनलोड करके PDF को। We'll meet next time with new topics. Until then, goodbye and take care.